नमस्कार, VKBNews के सबसे खास, सबसे सटीक और महत्वपूर्ण पेशकश देश प्रदेश दुनिया में आपका बहुत बहुत स्वागत है। प्रदेश में आज की अहम खबरें कोरोना संक्रमण से जुड़ी है। एक तरफ सेल्फ टेस्टिंग किट को लेकर सवाल खड़े किए जा रहे हैं, तो दूसरी तरफ भारी संख्या में पुलिस कर्मियों का संक्रमित होना चिंता का कारण बना हुआ है। वहीं हिंगोली जिला परिषद के अतिरिक्त जिला आरोग्य अधिकारी की जमकर प्रशंसा हो रही है। उन्होंने राह में बीच में खड़े किन्नरों को अपने वाहन में बिठाकर आरोग्य केंद्र ले जाकर कोरोना रोधी टीका लगवाया। इसी बीच भाजपा नेता मोहित कंबोज भारती की ओर से दाखिल दूसरे मानहानि मामले में राज्य के कैबिनेट मंत्री नवाब मलिक को जमानत मिल गई है। शिवड़ी के मैजिस्ट्रेट कोर्ट ने उन्हें पंद्रह हजार रुपए के मुचलके पर जमानत दे दी। तो बीजेपी विधायक नितेश राणे के लिए आज का दिन खास है। एक शिवसेना कार्यकर्ता की हत्या की कोशिश मामले में उन्हें बॉम्बे हाईकोर्ट से एक दिन के लिए राहत दी गई है। हाईकोर्ट आज मामले में सुनवाई करेगा। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के केस लगातार बढ़ रहे हैं। साथ ही बुखार, खांसी व जुकाम से पीड़ित लोगों की संख्या भी बढ़ रही है। ऐसे में कोरोना टेस्ट कराने पर पॉजिटिव आने के डर से लाखों लोग सेल्फ टेस्टिंग किट के जरिए खुद ही जांच कर रहे हैं। मुंबई में मेडिकल स्टोर से करीब तीन लाख ऐसे किट बिके हैं, जिसमें से सिर्फ अठानवे हजार नौ सौ सत्तावन नागरिकों ने अपनी रिपोर्ट ऐप पर अपलोड किया है, जिसका रजिस्ट्रेशन बीएमसी के पास है। बाकी दो लाख लोगों के बारे में बीएमसी के पास कोई जानकारी नहीं है कि उनमें से कितने पॉजिटिव आए और कितने नेगेटिव आए हैं। इसलिए इसके इस्तेमाल को लेकर बीएमसी जल्द ही गाइडलाइंस जारी करेगी, ताकि मुंबई में प्रतिदिन मिलने वाले केस की पूरी जानकारी मिल सके। सेल्फ किट की कीमत मेडिकल स्टोर पर दो सौ पचास रुपये है और इससे पंद्रह मिनट में जांच की रिपोर्ट मिल जाती है। सेल्फ किट के माध्यम से जांच की रिपोर्ट रजिस्ट्रेशन करने के लिए माईलैब ऐप डाउनलोड करना पड़ता है। इसमें किट का कोड स्कैन करने पर कुछ मिनटों में ही रिपोर्ट मिल जाती है, लेकिन इसकी रिपोर्ट बीएमसी तक पहुंचाने के लिए किट के स्कैनर के माध्यम से रजिस्ट्रेशन कराना जरूरी है। बीएमसी ने लोगों से सहयोग की अपील की है ताकि मरीजों की सही संख्या मिल सके और प्रशासन जरूरी कदम उठा सके। कोरोना के कहर का शिकार हर खास और आम व्यक्ति हो रहा है। लोगों से कोरोना के नियमों का सख्ती से पालन करवाने वाली महाराष्ट्र पुलिस भी कोरोना संक्रमण से अछूती नहीं है। राज्य में कोरोना महामारी की चपेट में आकर अब तक दो सौ पैंसठ पुलिसकर्मियों की मौत हो चुकी है। इस मामले में मुंबई के आंकड़े सबसे ज्यादा है। देश की आर्थिक राजधानी में अब तक एक सौ छब्बीस पुलिसकर्मी कोविड नाइन्टीन की वजह से अपनी जान गंवा चुके हैं।
महाराष्ट्र के ठाणे जिले में सैंतीस, Nagpur में 25, पुणे में 20, अहमदनगर में 17, गढ़चिरौली में 16, नवी मुंबई में 12 और नासिक में 12 पुलिसकर्मियों की अब तक कोरोना से मौत हो चुकी है। महाराष्ट्र पुलिस में एक्टिव मामलों की संख्या फिलहाल 2145 है। पूरे महाराष्ट्र में मंगलवार को 370 पुलिसकर्मी संक्रमित पाए गए हैं। इससे पहले सोमवार को भी दो सौ अट्ठानवे पुलिसकर्मियों को कोरोना हुआ था। इस समय पूरे राज्य में 9401 पुलिसकर्मी क्वारंटाइन है। इसी बीच लगातार चार दिन तक रफ्तार थमने के बाद मुंबई में फिर कोरोना का ग्राफ बढ़ा है। पिछले 24 घंटे के दौरान यहां कोरोना वायरस के 16,420 नए मरीजों की पुष्टि हुई है। ये आंकड़ा एक दिन पहले आए मामलों से करीब 41 प्रतिशत ज्यादा है। वहीं सात और संक्रमितों की मौत भी हो गई है। इससे फिर प्रशासन की चिंता बढ़ गई है। हिंगोली जिला परिषद के अतिरिक्त जिला आरोग्य अधिकारी डॉक्टर सचिन भायकर ने हिंगोली से जवला बाजार की ओर जाते समय राह के बीच में खड़े होकर वसूली कर रहे किन्नरों को अपने वाहन में बिठाकर आरोग्य केंद्र ले जाकर कोरोना रोधी टीका लगवाया। दरअसल अतिरिक्त जिला आरोग्य अधिकारी डॉक्टर सचिन भायकर जवला बाजार की ओर जा रहे थे। उसी समय औंढा शहर में पेट्रोल पंप के समीप चार पांच किन्नर दिखाई दिए। अतिरिक्त जिला आरोग्य अधिकारी डॉक्टर सचिन भायकर ने अपना वाहन रोककर किन्नरों से कोविड 19 का टीका लगाया है या नहीं, इसकी पूछताछ की। समाज की मुख्य धारा से कटे किन्नरों ने टीका नहीं लगवाने की जानकारी दी। इस पर डॉक्टर भायकर ने स्वयं इन किन्नरों को अपने वाहन में बिठाया और कोविड टीकाकरण केंद्र पर ले जाकर टीका लगवाया। इस अवसर पर साथ में साथ तहसील आरोग्य अधिकारी डॉक्टर अनुराधा गोरे, आरोग्य सहायक चक्रधर तुड़मे, डी आर पारटकर भी थे। अतिरिक्त जिला आरोग्य अधिकारी डॉक्टर सचिन भायकर के इस कार्य का अभिनंदन किया जा रहा है। उन्होंने लोगों को आगे आकर टीकाकरण के प्रति अभियान चलाने की अपील भी की है ताकि संक्रमण को रोका जा सके। भाजपा नेता मोहित कंबोज भारतीय की ओर से दाखिल दूसरे मानहानि मामले में राज्य के कैबिनेट मंत्री नवाब मलिक को जमानत मिल गई। शिवड़ी के मजिस्ट्रेट कोर्ट ने उन्हें पंद्रह हजार रुपए के मुचलके पर जमानत दे दी। साथ ही निर्देश दिया है कि जिस तरह से बयान पर शिकायतकर्ता ने मुकदमा दायर किया है, उस तरह के बयान मलिक भविष्य में न दे। अगर मलिक शिकायतकर्ता के खिलाफ ऐसा कोई बयान देते हैं और ये कोर्ट के संज्ञान में लाया जाता है तो मलिक की जमानत को रद्द करने के लिए शिकायतकर्ता कोर्ट में अर्जी दे सकता है। मोहित कंबोज ने बताया कि उन्होंने मलिक के खिलाफ शिवड़ी मजिस्ट्रेट कोर्ट में चार मुकदमे दाखिल किए हैं। इसमें से दो मानहानि के मुकदमे हैं। एक मामले में मलिक को कोर्ट में पेश होने के बाद पहले ही जमानत मिल गई थी, लेकिन दूसरे मानहानि मामले में मलिक के खिलाफ समन जारी हुआ था। मलिक ने मोहित कंबोज पर गंभीर आरोप लगाए थे। मलिक ने कंबोज को समीर वानखेड़े के गैंग का सदस्य बताया था। उन्होंने कहा था कि कंबोज वानखेड़े के साथ मिलकर उगाही करते थे।
बॉम्बे हाई कोर्ट से बीजेपी विधायक नितेश राणे को एक शिवसेना कार्यकर्ता के हत्या की कोशिश मामले में एक दिन के लिए राहत दी थी। हाई कोर्ट ने समय की कमी के चलते मामले की सुनवाई गुरुवार के लिए तय की है। इसके बाद राज्य सरकार की ओर से सरकारी वकील ने कहा कि अगली सुनवाई तक पुलिस कोई दंडात्मक कार्रवाई नहीं करेगी। नितेश ने हाई कोर्ट से कहा कि पिछले महीने उन्होंने विधानसभा के बाहर राज्य के एक मंत्री के खिलाफ कमेंट किया था। इससे आहत महसूस करते हुए सत्ताधारी पार्टी ने उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज किया है। राजनीतिक रंजिश के चलते उन्हें हत्या की कोशिश के मामले में फंसाया गया है। 30 दिसंबर को हुए सिंधुदुर्ग जिला केंद्रीय सहकारी बैंक चुनाव में भाग लेने से रोकने के एकमात्र उद्देश्य से ही उनके खिलाफ मामला दर्ज किया गया है। बता दें कि उन पर हत्या के प्रयास के मामले में गिरफ्तारी की तलवार लटक रही है। हालांकि बॉम्बे हाई कोर्ट ने मामले में नितेश राणे को गिरफ्तारी से अंतरिम राहत दी हुई है। विशेष लोक अभियोजक सुदीप पासबोला के अनुसार राणे कथित तौर पर मामले के मुख्य साजिशकर्ता थे और वह पूछताछ से बच रहे हैं।
कोरोना की रफ्तार को देखते हुए केंद्र ने दिशा निर्देश में संशोधन की घोषणा की है। अब संक्रमण की पुष्टि होने के कम से कम सात दिन बाद और लगातार तीन दिनों तक बुखार न होने के बाद मरीज को छुट्टी दे दी जाएगी। वहीं प्रमुख रॉकेट वैज्ञानिक एक सोमनाथ भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान इसरो के नए चेयरमैन होंगे। उन्हें अंतरिक्ष विभाग का सचिव और अंतरिक्ष आयोग का अध्यक्ष भी बनाया गया है। तो कांग्रेस ने उत्तर प्रदेश चुनाव के लिए 125 प्रत्याशियों की पहली सूची जारी कर दी है। इसमें 50 महिलाओं को टिकट दे दिया गया है। उन्नाव रेपकांड की पीड़िता की मां को उन्नाव से टिकट दे दिया गया है। उधर बॉलीवुड अभिनेत्री कंगना रनौत की फैन फॉलोइंग की लिस्ट में योगी आदित्यनाथ का नाम भी जुड़ गया है। योगी आदित्यनाथ ने कंगना की फिल्म देखने की इच्छा जताई है। इसी बीच कांग्रेस नेता रीता यादव को गिरफ्तारी कर लिया गया है। पुलिस ने खुलासा किया है कि कांग्रेस नेता ने यूपी चुनाव में विधानसभा का टिकट पाने के लिए खुद पर गोली चलवाई थी। केंद्र ने कोविड 19 मरीजों को अस्पताल से छुट्टी देने, क्लिनिकल मैनेजमेंट प्रोटोकॉल, हल्के मामलों में घर के अंदर आइसोलेशन के लिए दिशा निर्देश में संशोधन की घोषणा की। साथ ही कोविड जांच की रणनीति पर परामर्श जारी किया है। स्वास्थ्य संयुक्त सचिव लव अग्रवाल ने कहा कि कोविड की स्थिति पर प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में एक समीक्षा बैठक के बाद हमने गंभीरता से हल्के और मध्यम मामलों में वर्गीकृत अपनी निर्वहन नीति को संशोधित किया गया है। अब स्वास्थ्य देखभाल सुविधा में या होम आइसोलेशन में भर्ती होने वाले हल्के मामले वाले मरीजों की नियमित स्वास्थ्य निगरानी की जाएगी। संक्रमण की पुष्टि होने के कम से कम सात दिन बाद और लगातार तीन दिनों तक बुखार न होने के बाद मरीज को छुट्टी दे दी जाएगी। छुट्टी से पहले जांच की कोई जरूरत नहीं है।
मध्यम श्रेणी के मरीजों, बिना ऑक्सीजन सपोर्ट के लगातार तीन दिनों तक तिरानवे प्रतिशत से अधिक सैचुरेशन वाले रोगियों को बिना किसी जांच के और डॉक्टरों की सिफारिश के अनुसार छुट्टी दी जा सकती है। अग्रवाल ने कहा कि ऐसे मरीज जो लगातार ऑक्सीजन थेरेपी पर हैं, उन्हें लक्षणों का समाधान हो जाने के बाद ऑक्सीजन सपोर्ट के बिना लगातार तीन दिनों तक निर्धारित ऑक्सीजन सैचुरेशन बनाए रखने की क्षमता को देखते हुए छुट्टी दी जा सकती है। प्रमुख रॉकेट वैज्ञानिक एस सोमनाथ भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान इसरो के नए चेयरमैन होंगे। साथ ही उनको अंतरिक्ष विभाग का सचिव और अंतरिक्ष आयोग का अध्यक्ष भी बनाया गया है। सोमनाथ फिलहाल विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र के निदेशक हैं। कार्मिक मंत्रालय के आदेश में कहा गया है कि उनकी नियुक्ति तीन साल के लिए होगी। वे सीवन की जगह लेंगे, जिनका कार्यकाल शुक्रवार 14 जनवरी को समाप्त हो रहा है। सीवन को जनवरी 2018 में इसरो का अध्यक्ष, अंतरिक्ष विभाग का सचिव और अंतरिक्ष आयोग का अध्यक्ष बनाया गया था। दिसंबर 2020 में उन्हें एक साल की सेवावृद्धि दी गई थी। ये तीनों पद प्रायः एक ही व्यक्ति संभालता है। Somanath space rocket GSLV MK three launch vehicle के परियोजना निदेशक भी रह चुके हैं। करियर की शुरुआत में वह पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल के विकास कार्यों में भी जुड़े रहे हैं। TKM college of engineering Kollam से मैकेनिकल इंजीनियरिंग स्नातक और इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस से एरोस्पेस इंजीनियरिंग मास्टर करने वाले सोमनाथ गोल्ड मेडलिस्ट है। इसरो ने उनके कार्यकाल में और लंबी छलांग की उम्मीदें जताई है। कांग्रेस ने उत्तर प्रदेश चुनाव के लिए 125 प्रत्याशियों की पहली सूची जारी कर दी है। इसमें 50 महिलाओं को टिकट दिया गया है। उन्नाव रेपकांड की पीड़िता की मां को उन्नाव से टिकट दिया गया है। कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने प्रत्याशियों के नामों का ऐलान किया। इस बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में भाजपा केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक शुरू हो गई है। बैठक में उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव के लिए उम्मीदवारों के नाम पर अंतिम मुहर लगेगी। पहले और दूसरे चरण के प्रत्याशियों के नामों के पैनल पर केंद्रीय चुनाव समिति चर्चा करेगी। बताया जा रहा है कि भाजपा की कोर कमेटी ने विधानसभा चुनाव में पहले और दूसरे चरण की 113 सीटों सहित करीब 150 से अधिक प्रत्याशियों के नाम तय कर दिए हैं। तो भारतीय जनता पार्टी को लगातार बारहवां झटका लगा है। शिकोहाबाद से भाजपा विधायक मुकेश वर्मा ने इस्तीफा दे दिया है। वर्मा ने कहा है कि स्वामी प्रसाद मौर्य उनके नेता है। इस बीच उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव में शिवसेना ने भी प्रत्याशियों को उतारने का फैसला लिया है। सांसद संजय राउत ने इसका ऐलान किया है। उन्होंने कहा कि इस बार हमने 50 से 100 उम्मीदवार उतारने जा रहे हैं। साफ है कि इस बार उत्तर प्रदेश चुनाव रोचक होगा। बॉलीवुड अभिनेत्री कंगना रनौत की फैन फॉलोइंग बहुत लंबी है, लेकिन उनकी इस लिस्ट में एक खास नाम और जुड़ गया है।
वो नाम है मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का। कंगना रनौत ने अपने इंस्टाग्राम से एक वीडियो शेयर की है, जिसमें योगी आदित्यनाथ कहते हैं कि उत्तर प्रदेश में दुनिया का सबसे बड़ा फिल्म सिटी बनेगा। इसी क्रम में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ कहते दिख रहे हैं कि कंगना जी की फिल्म तो जरूर देखूंगा मैं। कंगना रनौत ने इस वीडियो क्लिप को अपनी इंस्टा स्टोरी से शेयर करते हुए लिखा है, महाराज जी। इसी के साथ उन्होंने योगी आदित्यनाथ को टैग भी किया है। बता दें कि अपने बेबाक बोल के लिए कंगना सुर्खियों में रहती है। बॉलीवुड से लेकर राजनीति तक कंगना खुलकर अपनी बात कहती नजर आती है। सोशल मीडिया पर खास एक्टिव रहती है। वे अपनी पोस्ट से हर किसी का ध्यान खींच लेती है। कई बार बीजेपी के समर्थन में भी ट्वीट करती रही है। हाल ही में किसानों पर किए गए अपने ट्वीट की वजह से चर्चा में आ गई थी। उन्होंने देश की आज़ादी को लेकर भी बयान दिया था, जिसकी वजह से सोशल मीडिया पर जमकर बवाल हुआ था। कांग्रेस नेता रीता यादव पीएम नरेंद्र मोदी को झंडा दिखाने के प्रयास के मामले में चर्चा में आई थी। इसके बाद उन पर हमला हुआ, उन्हें गोली मारी गई। इसको अलग राजनीतिक रंग देने का प्रयास किया गया। अब पुलिस ने इस गोलीकांड की जांच के बाद चौंकाने वाले तथ्य उजागर किए हैं। पुलिस ने खुलासा किया है कि कांग्रेस नेता ने यूपी चुनाव में विधानसभा का टिकट पाने के लिए खुद पर गोली चलवाई थी। मामले का खुलासा होने के बाद पुलिस ने रीता यादव समेत तीन लोगों को जेल भेज दिया है। कांग्रेस नेता के साथ साथ उनके ड्राइवर मुस्तकीम और धर्मेंद्र यादव को भी पुलिस ने इस साजिश में शामिल होने के आधार पर जेल भेज दिया गया है। पुलिस ने बताया कि गत तीन जनवरी की शाम को लंभुआ कस्बे के लखनऊ वाराणसी बाईपास ओवरब्रिज पर अज्ञात बाइक सवार व्यक्तियों द्वारा सुल्तानपुर के सुनावा लालू का पूर्वा निवासी रीता यादव को गोली मारने की घटना घटित हुई थी। रीता यादव को बाएं पैर में गोली लगी थी। पुलिस ने प्राथमिक जांच और स्थानीय लोगों से पूछताछ के आधार पर मामले के तथ्यों को उजागर करते हुए रीता यादव सहित तीन को गिरफ्तार कर लिया। रीता यादव ने स्वीकार किया कि पूर्व ग्राम प्रधान माधव यादव के साथ मिलकर कांग्रेस पार्टी से टिकट पाने के लिए इस वारदात को अंजाम दिया था। आज दुनिया भर की खास खबरों में पाकिस्तान सुर्खियों में है, लेकिन फ्रांस एक मायने में शीर्ष पर दिख रहा है। वहां की सरकार ने अभूतपूर्व कदम उठाते हुए पारिवारिक यौन संबंधों पर प्रतिबंध लगाने की योजना की घोषणा की है। अभी तक वहां पारिवारिक सदस्यों के बीच ऐसे संबंधों पर कोई रोक नहीं थी। रही बात पाकिस्तान की, तो वहां के प्रधानमंत्री इमरान खान ही नहीं, वहां के अन्य हुक्मरान भी अपनी हरकतों के कारण लोगों के निशाने पर हैं। इसलिए विपक्षी दलों ने अविश्वास प्रस्ताव पर विचार सहित इमरान खान सरकार के खिलाफ अपने प्रयासों को तेज करना शुरू कर दिया है। तो बिलावल भुट्टो जरदारी ने तंज कसा कि पूरी दुनिया में गर्भ निरोधक को बढ़ावा दिया जा रहा है और पाकिस्तान इस पर टैक्स लगा रही है। इसके अलावा नाइजीरियाई सरकार ने देश के 20 करोड़ से अधिक लोगों के सोशल मीडिया नेटवर्क ट्विटर से बाहर होने के सात महीने बाद उस पर प्रतिबंध हटा दिया है। उधर अमेरिका में विशेष रूप से प्रशिक्षित श्वान अब कोविड पॉजिटिव रोगियों की पहचान भी करने लगे हैं। यदि उन्होंने पुष्टि कर दी तो आरटीपीसीआर टेस्ट कराने की जरूरत नहीं है। दुनिया भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
फ्रांस सरकार ने पारिवारिक यौन संबंधों पर प्रतिबंध लगाने की योजना की घोषणा की है। इसे कौटुंबिक व्यभिचार भी कहा जाता है। फ्रांस में बच्चों को छोड़कर अनाचार को इस समय कानूनी दर्जा प्राप्त है। लेकिन फ्रांस बाल संरक्षण राज्य मंत्री एड्रियन टेकवेट ने कहा कि अब सरकार का इरादा ऐसे रिश्तों को आपराधिक बनाना है, भले ही दोनों की उम्र 18 साल से अधिक ही क्यों न हो। चचेरे भाइयों को अभी भी बदले हुए नियमों के तहत शादी करने की अनुमति दी जाएगी। हालांकि उन्होंने यह स्पष्टीकरण नहीं दिया कि प्रस्तावित कानून का विस्तार सौतेले परिवार तक होगा या नहीं। चाइल्ड प्रोटेक्शन चैरिटी लेस पेपिलॉन्स के अध्यक्ष लॉरेंट बोएट ने इस कदम का स्वागत करते हुए कहा कि अनाचार को कानूनी रूप से प्रतिबंधित किया जाना चाहिए, क्योंकि यह पहले से ही सामाजिक रूप से निषिद्ध था। बता दें कि पिछले साल फ्रांस ने बलात्कार रोधी कानून में बड़ा बदलाव किया था, जिसके बाद से 15 साल से कम उम्र की लड़की के साथ यौन संबंध बनाने को बलात्कार माना जा रहा है। फ्रांस का दावा है कि कानून में इस बदलाव के बाद अब बच्चियों के साथ यौन अत्याचार के मामलों में दंड देना आसान हो जाएगा। फ्रांस में यौन दुर्व्यवहार के मामलों के बाद जनता की ओर से दबाव पड़ रहा था और इस वजह से सरकार को यह कदम उठाने के लिए मजबूर होना पड़ा है। पाकिस्तान विपक्षी दलों ने अविश्वास प्रस्ताव पर विचार सहित इमरान खान सरकार के खिलाफ अपने प्रयासों को तेज करना शुरू कर दिया है। खबर के मुताबिक पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के प्रमुख मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि 25 जनवरी को सरकार विरोधी विपक्षी गठबंधन के वरिष्ठ नेतृत्व की बैठक होगी। इसमें प्रधानमंत्री इमरान खान के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव के विकल्प पर विचार किया जाएगा। नेशनल असेंबली में विपक्ष के नेता शाहबाज शरीफ के साथ एक संवाददाता सम्मेलन को संबोधित करते हुए फजल ने कहा कि सरकार विरोधी गठबंधन दल मौजूदा सरकार को तत्काल बर्खास्त करने के विकल्पों पर विचार कर रहे हैं। हम सरकार के गठबंधन दलों से पाकिस्तान के राष्ट्रीय हित और आम आदमी के बारे में सोचने की अपील करते हैं। जमीयत उलेमा इस्लाम प्रमुख ने कहा कि सरकार के खिलाफ लंबा विरोध शुरू निकालना अनिवार्य हो गया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नेतृत्व वाली सरकार को हटाने के लिए पीडीएम 23 मार्च को राजधानी की ओर मार्च शुरू करेगी। 25 जनवरी को होने वाले सर्वदलीय सत्र के दौरान सरकार के खिलाफ लंबा मार्च निकालने की योजना को अंतिम रूप दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि सरकार को आम आदमी की शिकायतों का एहसास नहीं है। सरकार पाकिस्तानी नागरिकों के हितों से ज्यादा अंतर्राष्ट्रीय संस्थानों के हितों और एजेंडे को प्राथमिकता दे रही है।
पाकिस्तान के प्रमुख विपक्षी दल पीपीपी के नेता बिलावल भुट्टो जरदारी ने इमरान खान सरकार पर जोरदार हमला बोला है। बिलावल ने कहा कि इमरान खान सरकार टैक्स की सुनामी लाने जा रही है। उन्होंने प्लेबॉय की छवि रखने वाले पीएम इमरान खान के ऊपर निजी हमला करते हुए कहा कि पीटीआई सरकार ने कंडोम पर भी टैक्स लगा दिया, जिसकी एक खिलाड़ी से उम्मीद न थी। पूरी दुनिया में गर्भनिरोधक को बढ़ावा दिया जा रहा है और पाकिस्तान इस पर टैक्स लगा रहा है। देश में एचआईवी और एड्स का संकट है, जो हमारे मीडिया और देश में पता नहीं चल रहा है। देश के कई हिस्सों में यह गंभीर मसला है। इसके बाद भी कंडोम पर टैक्स लगाया जा रहा है। बता दें कि निजी जीवन में इमरान खान प्रधानमंत्री बनने से पहले अपनी प्लेबॉय छवि के लिए मशहूर रहे हैं। इमरान खान ने आधिकारिक तौर पर चार शादियां की है, लेकिन उनके कई महिलाओं के साथ संबंध रह चुके हैं। इमरान खान के पिछले दिनों दिए रेप के बयान पर पाकिस्तानी मूल के लेखक तारिक फतेह ने कहा था कि पाकिस्तान के प्रधानमंत्री से मिलिए। दुनिया भर में महिलाओं के साथ अनगिनत यौन हरकतें करने वाले इमरान खान रेप से बचाव के लिए बुर्का को बढ़ावा दे रहे हैं। वर्तमान समय में वह अपनी चौथी पत्नी के साथ है। नाइजीरियाई सरकार ने देश के 20 करोड़ से अधिक लोगों के सोशल मीडिया नेटवर्क ट्विटर से बाहर होने के सात महीने बाद उस पर से प्रतिबंध हटा दिया है। देश की राष्ट्रीय सूचना प्रौद्योगिकी विकास एजेंसी के महानिदेशक काशिफू इनुवा अब्दुल्लाही के अनुसार नाइजीरियाई राष्ट्रपति मोहम्मद बुहारी ने देश में ट्विटर का संचालन फिर से शुरू करने का निर्देश दिया है। अब्दुल्लाही ने कहा कि ट्विटर द्वारा नाइजीरिया में एक कार्यकाल खोलने सहित कुछ शर्तों को पूरा करने के लिए सहमत होने के बाद ही यह प्रतिबंध हटाया गया है। नाइजीरिया ने नाइजीरिया के कॉरपोरेट अस्तित्व को कम करने में सक्षम गतिविधियों के लिए ट्विटर के लगातार उपयोग का हवाला देते हुए 4 जून को ट्विटर के संचालन को निलंबित कर दिया था। इस कार्रवाई ने कई आलोचनाओं को भी जन्म दिया था, क्योंकि यह ट्विटर द्वारा बुहारी के एक पोस्ट को हटाने के तुरंत बाद आया था, जिसमें उन्होंने अलगाववादियों को सबक सिखाने की धमकी दी थी। अब्दुल्लाही ने एक बयान में कहा कि हमारी कार्रवाई कंपनी के उचित हितों को खतरे में डाले बिना हमारे देश के लिए अधिकतम पारस्परिक लाभ प्राप्त करने के लिए ट्विटर के साथ हमारे संबंधों को फिर से बेहतर बनाने का प्रयास है। इस पर ट्विटर ने अभी तक कोई भी टिप्पणी नहीं की है। अब तक आपने खोजी श्वानों का उपयोग सेना व पुलिस द्वारा बमों, संदिग्ध वस्तुओं व व्यक्तियों, पहाड़ों पर बर्फ में दबे लोगों को ढूंढ निकालने आदि महत्वपूर्ण कामों को अंजाम देते हुए सुना व देखा होगा। लेकिन अमेरिका में विशेष रूप से प्रशिक्षित श्वान अब कोविड पॉजिटिव रोगियों की पहचान भी करने लगे हैं। यदि उन्होंने पुष्टि कर दी तो आरटीपीसीआर टेस्ट कराने की जरूरत नहीं है।
मीडिया रिपोर्ट के अनुसार अमेरिका में खोजी कुत्तों का इस्तेमाल कैंसर, डायबिटीज व पार्किंसंस जैसे रोगों की पहचान में भी किया जा रहा है। इस प्रक्रिया को बायोडिटेक्शन या जैविक पड़ताल कहा जाता है। इस जांच में किसी रसायन के इस्तेमाल की जरूरत नहीं पड़ती। 2019-20 में जब कोरोना महामारी फैली थी तो अमेरिकी वैज्ञानिकों ने कोरोना की पड़ताल में खोजी श्वानों की सेवाएं लेने का प्रयोग शुरू किया था। अब इसमें कामयाबी मिल गई है। अमेरिकी सरकार ने National Center for Biotechnology Information का कहना है कि श्वान अपनी दिव्य शक्ति के दम पर किसी पदार्थ के 1.5 खरबवें अंश का भी पता लगा सकते हैं। जब कोई बीमार पड़ता है तो उसके शरीर में से खास तरह के वोलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड निकलते हैं। ऐसे में जब कोई व्यक्ति कोरोना संक्रमित होता है तो उसके शरीर से आने वाली विशेष गंध को ये श्वान पहचान लेते हैं।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।